हेलो फ्रेंड्स में नाम है वीजे और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कैसे आप किसी भी स्पेसिफिक नोट के बाद वाली नोट को डिलीट कर सकते हैं सर्कुलर लिंक लिंक लिस्ट में है तो चले स्टार्ट करते हैं तो यहां पर देगी हमने कल सीखाता है कैसे स्पेसिफिक नोट को डिलीट करेंगे अब हम यह सीखेंगे कैसे स्पेसिफिक नोट के बाद वाली नोट को डिलीट करेंगे कोई अगर यूजर कोई नोट देता है तो उसके बाद वाली नोट को कैसे डिलीट करेंगे तो यहां पर लिखेंगे node और यहां पर लिखेंगे after ठीक है और सबसे पहले क्या लिए लेगा लेगा इस self और यहां पार सबसे बहुत एक condition चक कराएंगे कि अगर head हमारा empty होता है तो दो केश में क्या करेंगे लिखवा देंगे कि हमारे linked is यह है empty है और और simply return करवा देंगे, अगर ऐसे नहीं होता है, ठीक है, तो उस किसमें क्या करना है, सबसे पहले एक temporary variable ले लूँगा मैं, जो कि self.head को point out करेगा, और एक while का loop ले लेंगे, और यहां पर क्या करेंगे, सबसे पहले यह चेक कराएंगे कि कहां तक हमारा data है, ठीक है, मतलब जो user value डाली है, वो कहां पर जाके exist करता है, ठीक है, कौन सी node में, अगर वो x के बराबर नहीं होता है, जब तक temp का data x के बराबर नहीं होता है, तब तक हम पने loop पो चलाएंगे, और उसको find out करेंगे, तो temp is equal to temp.reference, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक कि temp की value को increase करते चले जा रहे ह और यहाँ पर एक cases आएगा, जिसमें क्या होगा, आपका temp का जो reference है, वो बराबर हो जाएगा, आपके self.head के, ठीक है, मतलब हम आखरी node में पहुंच जाएंगे, अगर हम आखरी node में पहुंच जाते हैं, तो उस case में मुझे क्या कर देना है, simply इसको break कर देना है, और यह self क पहले क्या लिया, एक node ले ली, ठीक है, और यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, उसको में temp से point out कर रहा हूँ, पहला case हमारा क्या बनेगा, यहाँ पर, पहला case यह बनेगा, कि जो हमारी node है, ठीक है, वो क्या है, एक single node है, अपने आपको इपॉण कर रहे है, और user ने यही डाला ह है, वो कह रहा है, एक बाद वाली value को delete कर रहा हूँ, तो इस case में क्या होगा दीखे, temp का data is not equal to xe condition हो जागी, गलत, तो उस case में क्या होगा, उस case के लिए, मिलको यहाँ पर एक condition लिखनी पड़ेगी, कि यहाँ पर जो temp का reference है, अगर वो खुद को point out कर रहा है, तो इसका मत आप सको delete नहीं कर सकते हैं, ठीक है, पहली condition यह लिखनी, तो एक condition यहाँ पर वो लिख रहा हूँ है, क्या लिखा मैंने, कि if, अगर हमारा temp का reference है, वो is equal to, is equal to हो जाता है, self.head के, तो उस case में क्या करूँगा, मैं, simply message लिखवा दूँगा, कि आपका delete नहीं हो सकता, print, और condition लिख देंगे, cannot be deleted, यह मैंने वैसे लिख वाया, और simply क्या कर देंगे, return कर देंगे, ठीक है, अगर ऐसे नहीं होता है, उसके बाद मैं एक और condition यहाँ बचक कर रहा हूँ, अब यह condition क्या होगी, कि अगर temp का reference का reference, ठीक है, is equal to होता है, self.head के, उस case में हम लोग क्या बली, यहाँ पर लिकने के temp का reference हो जाएगा, वो बन जाएगा, self.head, ठीक है, ऐसा क्यों कर रहे है, यह आपका इसलिए लिखा है, कि अगर second last में पहुंच जाता है हमारा, यह user ने value c दी, तो आपको पता है, temp का आँके रुके का, यहाँ रुकेगा, ठीक है, अगर temp का reference, मत इसका reference, अगर self.head है, मतलब यह जो हमारा user ने value डाली है, वो second last है, तो उस case में मुझे क्या करना है, कुछ नहीं करना है, बस, यहाँ से इसका reference है, इसको change कर देना है, यहाँ पर self.head में, बस, यही कर रख है मैंने यहाँ पर, और अगर इसा नहीं होता है, कोई middle की node आती है second last node नहीं होती है, तो उस case में क्या करूँगा, उस case में आपको एक case बन जाता है, कि अगर आकामा लिजे, user ने value दे दी, तो उस case में अगर इसको delete करना है, तो यहाँ से a का connection है, वो आपको c में डालना पड़ेगा, ठीक है, यह काम आपको extra करना पड़ेगा, ठीक है, तो यहाँ पर करना पाड, temp का जो reference है, ठीक है, temp का जो reference है, यहाँ पर हमने थोड़ा सा गलत बता दे आपको, क्योंकि अगर user b value डालता है, तो b को delete नहीं करना है, c को delete करना है, क्योंकि after वाला case चल आए न, तो हम c को delete करेंगा, तो c को delete करेंगा, तो b का reference होगा, किस को point out ठीक है, यह चीज करवानी है हमें, तो वही चीज के लिए code लिख रहा हूँ, सबसे पहले क्या करूँगा, एक ptr ले लिया मैंने, ptr योगा temp के reference को point out करेगा, ठीक है, तो इस case में देखिए क्या होगा, अगर हमाँ पर इस तरह से node होती है, तो यहाँ पर क्या होगा होगा ठीक है, माले यूजर ने बीडाल दे, यहाँ पर b है, यहाँ a है, यहाँ c है, यहाँ d है, तो मतलब c को delete करना है, तो फिर क्या होगा, यह जो while का loop लगाया है, इसके विज़ा से क्या होगा, हम लोग temp को find out कर लेंगे, मतलब user ने जो value डाल ली होगे, यहाँ पर temp को find out कर लिए मैंने, ठीक है, temp को find out कर लेंगे, तो उसके बाद मैंने यहाँ पर क्या लिखा देगे, ptr is equal to temp reference, तो हमार ptr इसको हो जाएगा, इसको pointer कने लग जाएगा, और फिर मैं यहाँ आपर temp का reference होगा, जो temp का reference होगा, इसको change कर दूँगा, किसके ब्रावर कर दूँगा, ptr के reference के, मतला यह ptr है, इसके reference के ब्रावर कर दूँगा, तो ptr का reference किसके ब्रावर हो जाएगा, पtr के reference के ब्रावर हो जाएगा, और अगर मा लीज़े user क्या करता है, "'c value डाल देता है, c value डाल दी user ने, c delete करना है उसको, तो इसका वत्त हमें आखरी का d delete करना है, ठीक है, त तो यहां पर देखे यह break statement की लिखा इसके लिए मैं आप पो एक case बताता हूँ यह case कब आएगा काम देखे सबसे पहले अगर माल लीजे हमारे पर node है English test तरह कैसे जाएगा फिस सबसे बहले condition चेक होगी यह condition जो है यह चेक करेगी time का reference कहीं equal to नहीं है self.head के मतलब self.head के यहां पर क्योंकि temp आंखरी ही पहुँच जाएगा आंखरी node में तो यहां पर क्या होगा आखरी node भी होता है d आखरी node भी होता है d अगर यहां पूसे d आखरी node भी होगा तब भी यह delete नहीं होपाएगा क्योंकि इसके बाद कोई node नहीं है delete करने के लिए और यह काम यह जो code है यह तब भी काम करेगा जब आपके link list में एक single link होगा ठीक है single point ठीक है उस case में भी आपका यह काम करेगा तो इस तरह से मैंने code लिखा हुआ है ठीक है यह तो यहां पर सारे case आपके cover हो जाएंगे तो देखें मैं आपको करके दिखाता हूँ सबसे पहले मैं आपको नीचे यहां पर एक object पर create कर लूँगा और obj1. यहां पर लिखेंगे delete node specific node after ठीक है और यहां पर दो value after किसके delete करनी है अगर मुझे 50 के delete करनी है अभी तो पहले data दिखाता हूँ आपको क्या data exist करता है तो मारी link list में यह data है ठीक है माल लेजिए मैं सबसे 596 के बाद वाली node को delete करना चाता हूँ अगर मैं 596 डालू होगा तो 5000 डिलीट होगा ठीक है क्योंकि after वाला case चल ला है तो यहां पर 596 डाला होगा सबसे पहले और इसको करता हूँ रन तो आप देखिए 5000 आपसे delete हो गया ठीक है अब आंखरी node डालता हूँ 588 जो कि क्या करता है कौन से case चलेगा है कि आपके node delete नहीं हो सकती cannot be deleted और पूरी list लिखे भी आ रही है उसके बाद मैं क्या करता हूँ second last video डालता हूँ जैसे 50 minute डाला ठीक है 50 minute डाला तो वाला case यहीं cover कर लेता है 50 डालूँगा तो 558 यहां से delete हो गया ठीक है और अब मैं डालता हूँ कौन सा case तो middle वाला case मतलब अगर 500 डालता हूँ यह आपको पता ही है simply लिखाव आ जाएगा cannot be deleted या linked list is empty ठीक है और अगर पास हमारे पास list होती है और एक ही node होती है ठीक है run किया मैं इसको तो यहां पर cannot be deleted क्योंकि पहली node एक ही node होगी तो वह भी delete नहीं हो पाएगे ठीक है अगर यहां पर 50 भी डालता हूँ है तब भी delete नहीं हो पाएगे देखे ठीक है तो यह आपके सारे case cover होगे तो आज की वीडियो में इतना ही यहां पर मैं छोटी स के subjects पढ़ने में interest है जिसे data structure हो गया, algorithm हो गया, CEO हो गया, database हो गया, computer organization हो गया, operating system हो गया, वहाँ पर detail में हम लोग वहाँ पर पढ़ा रहे हैं और साथी साथ हम लोग आपके वहाँ पर gate के question भी solve करवा रहे हैं आपको ताकि आपको और detail में अच्छे से आपकी तैयारी हो सक अगर आप interested हैं तो channel का link में description में दे दूँगा और यहाँ पर आपको i button भी flash हो रहा होगा उसमें जाके आप subscribe कर सकते हैं तो आज की वीडियो में इतने ही रखेंगे, thank you watching, goodbye, take care